आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस मैं अब लाइव करवाऊंगा और आपको बता दूं कि जो हमने आंसर राइटिंग का कोर्स लॉन्च किया है छः सौ रुपये का है। भाई इससे सस्ता क्या ही लोगे आप। यूपीएससी की आप कोर्स छोड़िए, आप कुछ भी लोगे ना वो तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार से कम नहीं आती। जब हम इतना सस्ता कोर्स लॉन्च करते हैं तो बहुत से बच्चे बच्चे ही कहते हैं सर इतना कम कैसे कर रहे हो, सोशल सर्विस है ये। तो बेसिकली आपको जो हम क्वालिटी देते हैं बहुत ही ज़बरदस्त देते हैं, ठीक है ना। और इसमें भी हमको लॉस है बट फिर भी आपके लिए हम करते हैं, है ना। तो यहाँ पे आप पे जाके वेबसाइट पे आप ये कोर्स अवेल कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपकी ज़रूरतों को पूरा करेगा तो आप बिल्कुल अवेल करिए, वरना कोई बात नहीं, ठीक है। बाकी इसमें आपको टेलीग्राम ग्रुप दिया जाएगा जिसमें आपके रियल आंसर्स चेक किए जाएंगे। जैसे ही आप कोई क्वेश्चन देगा, आंसर आप दोगे, तुरंत चेकिंग होगी, गलतियां बताई जाएंगी कि क्यों, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो ये सुविधाएं हम आपको देंगे। तो UPSC mains क्योंकि एग्जाम आ ही रहा है और जिनका नहीं भी आ रहा है तो आंसर राइटिंग तो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये आप ज़रूर कोर्स अवेल करें। तो अब हम बात करेंगे, हम इसकी बात करेंगे कि खूबसूरत आंसर कैसे लिखा जाए। और ऐसा है ना कि मैं अब यहाँ पे पॉइंट्स नहीं बताऊंगा, वो सब मैंने ऑलरेडी बता चुके हैं, कई बार मैंने लेक्चर किए हैं कि ये कर लो वो कर लो, या आपको अक्सर टीचर यही बोलेंगे। बेस्ट ये है कि हमें क्वेश्चंस लेके समझ लेते हैं कि आखिरकार आंसर, एक अच्छा आंसर कैसे किया जाए, ठीक है ना। तो ये जीएस पेपर वन सोसाइटी और 2023 यानी कि अभी पिछले साल के मेंस में ये सवाल आया था, है ना, डेढ़ सौ वर्ड्स का। तो देख लेते हैं। तो child cuddling is now being replaced by mobile phones. मेरी राइटिंग माफ कर दीजिएगा, मेरी राइटिंग बहुत खराब है, कोई बात नहीं। <laughs> तो यूपीएससी टॉपर आए थे कि उनकी भी राइटिंग बहुत खराब है। तो child cuddling is now being replaced by mobile phones. Discuss impact on the socialization of children. तो यहां पे आपको 20 सवाल आते हैं, 10 सवाल, 10 सवाल का डिवीजन होता है, ठीक है। 10 सवाल 15 मार्क्स और बाकी 10 कितने मार्क्स के, 10। शुरुआत के 10 सवाल 150 वर्ड्स, उसके बाद 250 वर्ड्स। आपको शीट दी जाती है, उसमें ऊपर क्वेश्चन होता है, बगल में मार्जिन्स होते हैं और उसके बाद 250 वर्ड्स की जगह होती है, फिर अगला क्वेश्चन होता है। उसी जगह में ही आपको भरना है, आपको सवाल छोड़ के नहीं आना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, कल मैं कीवर्ड्स के बारे में लेक्चर लूंगा कि इन कीवर्ड्स को कैसे समझे, डिस्कस, इंपैक्ट, क्रिटिकली एनालाइज, ये सब भी कल मैं आपको बता दूंगा। तो ये आप सवाल में सबसे पहले क्या आप, आपको 10 घंटा इसमें खाली देखना नहीं है, साढ़े आठ मिनट के करीब, अगर मान लीजिए कि डेढ़ सौ वर्ड्स का सवाल है तो और कम कर लीजिए, साढ़े छह मिनट, तो उसी में ही आपको अपना आंसर फ्रेम करना है, ठीक है। पढ़ के समझ के आंसर फ्रेम करिए, क्वेश्चन छोड़ना गुनाह है यूपीएससी में, ठीक है। तो कैसे करेंगे, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस हम करवा रहे हैं, हमारे कोर्स में और करवाई जाएगी।
तो child cuddling is now being replaced. एक बार आपने सवाल देख लिया, जब भी आप पहली बार सवाल देखें अपना पूरा दिमाग लगा के देखें। कई बार होता है जैसे तीन घंटे का पेपर होता है, एक समय पे एक समय आता है थोड़ा दिमाग ब्लैंक हो जाता है या हम हल्का ध्यान नहीं दे पाते या पिछले क्वेश्चन पे अटके, भूल जाओ। आपका हंड्रेड परसेंट दिमाग चलना चाहिए उस समय, पूरा दिमाग झोंक दो, एक ही बार में क्वेश्चन कोशिश करो समझ लो, दो तीन बार पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो अब क्या करना है सबसे पहले कि भाई चाइल्ड कडलिंग क्या, हग, गले लगाना। अब ये चाइल्ड कडलिंग जो हम बच्चों को गले लगाते हैं वो मोबाइल फोन से रिप्लेस होते जा रहे हैं, यानी कि एक तरीके से क्या है, ये डिजिटल की बात हो रही है, ठीक है, सोशल मीडिया की बात हो रही है कि पहले जो you know parents थे वो ज्यादा you know वक्त बिताते थे, सब कुछ बढ़िया रहता था, लेकिन अब हम यहाँ पे चाइल्ड कडलिंग समझ ही रहे हो ना कि इसमें पेरेंट्स भी आ सकते हैं, कोई भी आ सकता है, कि जो बच्चा होता है परिवार में बच्चा पलता है उसको मोबाइल फोन दे देते हैं और बाकी पेरेंट्स मस्त हो जाते हैं। तो अब ये वही कह रहे हैं ना कि पेरेंट्स की जगह मोबाइल फोन से ले, ले ली है, ये समझ गए आप स्टेटमेंट। तो इसका मतलब क्या है कि एक तरीके का ये पॉजिटिव शो नहीं कर रहा है। अब याद रखिएगा आप अपने आंसर्स में नेगेटिव नहीं होंगे, कंक्लूजन कभी भी नेगेटिव मत लिखना, पॉजिटिव लिखना है, ठीक है, वो भी अभी हम बताएंगे जब आंसर करेंगे इसको। फिर बोला discuss the impact on the socialization of children. अब यहां पे कीवर्ड क्या है, सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रेन। याद रखना जो आखिरी का, ये तो आपका स्टेटमेंट हो गया, फिर सवाल क्या पूछा गया है, सवाल में ही आपका इंट्रोडक्शन होता है, क्योंकि जो पूछा गया है इंट्रोडक्शन में क्या करोगे आप, उसको डिफाइन करोगे। तो इसका आंसर कैसे रहेगा, ठीक है, अब आंसर मैं लिखूंगा नहीं, मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन पार्ट आएगा। अरे यार स्पेलिंग मिस्टेक मत करना गुरु, स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ही, ये कोई अच्छी बात नहीं होती है, खतरनाक है ये। सो सबसे पहले इंट्रोडक्शन आएगा, ठीक है ना। अब यहां पे इंट्रोडक्शन क्या करें, सोचो सोचो, एक बार पॉज करो, है ना, वीडियो को पॉज कर देना, यहीं पे पॉज कर दो, इंट्रोडक्शन सोचो क्या लिखें, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो इंट्रोडक्शन में क्या आएगा, क्या है यहां पे, क्या बोला गया है, सवाल क्या बोल रहा है, सवाल, सवाल सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन की बात कर रहा है, ठीक है, कि आखिरकार सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन है क्या। तो सबसे पहले तो बता दो कि सोशलाइजेशन क्या होता है, व्हाट इज सोशलाइजेशन, है ना। जब भी आप इंट्रोडक्शन दोगे तो आपको डिफाइन करना है कि सवाल पूछ क्या रहा है, सवाल का जो कोर है, सेंटर है, उसकी आत्मा क्या है, तो आत्मा को बताना है। एग्जामिनर को कुछ नहीं पता, आपको सब बताना है अपने आंसर के थ्रू। और ऐसा लिखो कि फ्लो फ्लो में, मतलब मजे फ्लो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। ये आंसर में अगर आ गया कि मतलब एक बार एग्जामिनर देखे तो सल देखते ही चला जाए, I am sorry my loose words के लिए, मतलब देखते ही चला जाए, ठीक है, कि और क्या लिखा है, वाह, ओहो, writer. Examiners are very intelligent, बहुत एक्सपीरियंस है उनको, तो आपको समझना है कि आप उनको बेवकूफ नहीं बना सकते।
ठीक है, तो सबसे पहले तो व्हाट कि सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन, अब इसकी डेफिनेशन क्या है, सोशलाइजेशन की डेफिनेशन क्या है, गॉट इट। सो सोशलाइजेशन क्या होता है? बच्चों का सोशलाइजेशन मतलब समाज एक्सेप्ट करे, समाज के हिसाब से चलना, समाज के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से चलना, दैट इज द सोशलाइजेशन। अगर डेफिनेशन की बात करें, ठीक है, तो आपने सबसे पहले इंट्रो में सोशलाइजेशन की डेफिनेशन दी दी और उसके बाद आपने सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन के इंपॉर्टेंस को भी समझा दिया उसी अगली लाइन में। बहुत लंबा नहीं खींचना है, समझ रहे हो कि पहले सोशलाइजेशन के बारे में समझा देना है कि व्हाट इज सोशलाइजेशन, और उसके बाद वो क्या रूल्स हैं जिससे आपका बच्चा सोशलाइज हो जाए, वो सारे तौर तरीके, अब सारे नहीं समझाने, बस वो एक लाइन में आपका हो गया, ठीक है। Full socialisation then full stop, उसके बाद फिर इंपैक्ट ऑफ ये, अ, अ, जो चिल्ड्रन का सोशलाइजेशन होता है, राइट। अब आपको इस पार्ट पे आना है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन हो गया, ठीक है, उसके बाद आपकी बॉडी आएगी। अब देखो आंसर पॉइंट्स में लिखो, मैं यही बोलूंगा, पॉइंट्स में बेस्ट होता है। एग्जामिनर इंसान है, वो क्या करेगा, वो कॉपियां सारी चेक करता है, लेकिन जैसे इंसान कि भाई देखो पैराग्राफ में लिखे तो उसको पढ़ना पड़ेगा, पॉइंट्स में लिखोगे वो पढ़ेगा तो ही, डेफिनेटली पढ़ेगा, ठीक है ना, लेकिन पॉइंट्स में ना उसके लिए बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि आपने उसका काम इसलिए आसान कर दिया कि क्रक्स दे दिया कि अच्छा हाँ, तो एक मेंटालिटी बन जाती है कि हाँ पॉइंट्स सही है, राइट। तो उसके बाद सबसे पहले जो, अ, यू नो क्या इंपैक्ट होता है, ठीक है, तो बॉडी में क्या, बॉडी में हम क्या डालेंगे, बॉडी आएगा फिर कंक्लूजन आएगा, ठीक है। तो बॉडी में कैसे इंपैक्ट, कि क्या बच्चों पे इंपैक्ट पड़ रहा है, तो सबसे पहले क्या होगा, वर्किंग पेरेंट्स, ये पहला पॉइंट आ गया कि पेरेंट्स वर्किंग हैं, बच्चों पे इतना ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। सेकेंड पॉइंट आ गया कि, अम, पेरेंट्स खुद एडिक्टेड हैं, मोबाइल फोन्स को लेके पेरेंट्स खुद एडिक्टेड हैं, जिसकी वजह से वक्त पेरेंट्स जो हैं वो नहीं दे पा रहे इतना ज्यादा। अगला आ गया कि रिस्पॉन्सिबिलिटी बदल गई है, तीसरा पॉइंट ये हो गया, चेंज रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ये तीन पॉइंट्स आपने एक एक लाइन से एक्सप्लेन कर दिए लिख के। उसके बाद आप ये लिख सकते हो, बॉडी में ही आएगा और ये बहुत बड़ा नहीं हो रहा है, ठीक है ना, बॉडी में ही आएगा। और एक चीज और, यूपीएससी आंसर में आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो पूछा है उसी का ही जवाब देना है। हो सकता है इस पे आपको बहुत सारी रिपोर्ट्स पता हो, हो सकता है आपको तमाम जो डिजिटल मीडिया पे रिपोर्ट सोशल मीडिया पे छपती हैं वो सब इसमें डालना ही नहीं है। सिर्फ इतना बताना है कि बच्चों के सोशलाइजेशन पे फोन क्या असर डाल रहा है, दैट्स इट। तो सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन को समझा के डिफाइन करके इंट्रोडक्शन में आपको तुरंत फिर मेन बॉडी पे आना है कि इसका इंपैक्ट क्या हो रहा है, दैट्स इट, राइट।
तो सबसे पहले तो ये चीज अफेक्ट करती है। और इंपैक्ट क्या होता है कि बच्चे क्या होते हैं, उनमें उनका बचपना जो है वो चला जाता है, लॉस ऑफ चाइल्डहुड एक तरीके से, इंटीमेसी चली जाती है जो होती है आमतौर पे, एंजाइटी डेवलप हो जाती है। और यहां पे आप कुछ रिपोर्ट्स का हवाला भी दे सकते हो, है ना। तो जो रिपोर्ट छपती हैं digital media, social media, specially जो चिल्ड्रन पे, अगर मान लीजिए, देखिए प्रमाण दीजिए, अगर आपने कोई आंसर लिख रहे हैं और अगर वहां पे स्कोप है प्रमाण देने का तो जरूर दीजिए। और अगर स्कोप है डायग्राम बनाने का, इसमें तो स्कोप है नहीं डायग्राम बनाने का, तो इसमें तो आप बना नहीं सकते, लेकिन अगर कोई स्कोप है डायग्राम बनाने का तो आप जरूर बनाइए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो रहेंगी। वर्चुअलाइजेशन ज्यादा होता जा रहा है बच्चों का, तो ऐसे चार पांच पॉइंट्स आपने यहां पे लिख दिए। उसके बाद आता है कंक्लूजन। अब conclusion has to be positive, वो पॉजिटिव रहना हो, वो कंक्लूजन आप नेगेटिव नहीं लिखेंगे, चाहे जो भी हो जाए, चाहे नेगेटिव ही क्वेश्चन क्यों ना हो। जैसे नई चाइल्ड पॉलिसी में आंगनवाड़ी और ओवरऑल डेवलपमेंट बच्चों के प्रमोट किए जा रहे हैं, इसको लिख लेंगे, ठीक है। सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता, इसको लिख सकते हैं आप। कंक्लूजन को पॉजिटिव आपको रखना है और क्रिस्प रखना है, राइट। तो इस तरीके से आप अपना आंसर फ्रेम करेंगे। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि सवाल को आपको समझना है। क्या हमने सीखा कि सवाल को समझना है, you have to understand the question. Introduction में आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसको डिफाइन करेंगे। सेकेंड पॉइंट में आप दूसरे सेंटेंस पे आएंगे। बॉडी में 65% आपका आंसर का बॉडी होता है, ठीक है ना। तो पहली आपने क्वेश्चन का एजेंडा जो है, मतलब जो क्वेश्चन का मेन कंसेप्ट है उसको डिफाइन कर दिया। सेकंड में आप पूरा बॉडी क्वेश्चन की, मतलब आंसर में आप बॉडी लिखोगे कि आप क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, आखिरी में कंक्लूजन, आपका आंसर तैयार हो जाएगा। अब जहां पे स्कोप है प्रमाण देने का तो दीजिए। आंसर ऐसा होना चाहिए कि मजा ही आ जाए पढ़ने में, फ्लो एकदम बन जाए। लैंग्वेज सिंपल रखिए, बहुत हाईटेक नहीं रखनी है। पेन एक ही लेके जाइए, बदलने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप अंडरलाइन कर सकते हैं कोई एक ऐसा सेंटेंस जो आप चाहते हैं एग्जामिनर दिखे तो आप उसको अंडरलाइन कर दीजिए। कोई ऐसा अगर आप, तो वो एक अच्छा इंपैक्ट क्रिएट करता है। अगर आप डायग्राम बना सकते हैं, एक अगर स्कोप है, ठीक है, तो बनाइए, नहीं है तो जबरदस्ती मत बनाइए। फर्जी की कोटेशन जानने की जरूरत नहीं है, इसमें कोई कोटेशन की जरूरत नहीं है तो मत डालिए। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको दिमाग में रखनी है जिससे आपका आंसर अच्छा होगा। ओके, तो I hope ये आप समझे होंगे। बाकी मैं डेली क्वेश्चन, एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा आपको और मैं बताता चलूंगा कि आखिरकार आंसर आप कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। और कोर्स में इसको और ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करवाया जाएगा, क्वेश्चंस और किस जो कंसेप्ट है वो मेन बताए जाएंगे। This is Siddhant Agnihotri signing off.